Hello everyone, welcome to studyiq State PCS। आप सभी का स्वागत है studyiq यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम यहाँ पर UPPCS Prelims को लेकर csat सीरीज़ आप सभी के लिए चला रहे हैं, जिसमें हमने सबसे पहले मैथ्स स्टार्ट किया है और मैथ्स में आज हमारा एक न्यू टॉपिक है, that is average. इससे पहले हम दो वीडियो कवर कर चुके हैं जिसमें हमने profit and loss और एलसीएम एचसीएफ आपको पढ़ाया हुआ है, ठीक है। तो आज की इस क्लास में भी हम मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करेंगे रिगार्डिंग एवरेज, ठीक। इससे पहले अगर आप लोगों ने पढ़ा है तो ठीक है, नहीं पढ़ा तो आप लोगों के लिए वीडियो काफ़ी बेनिफिशियल होगा, ठीक। चलो बिना किसी देरी के अब हम आगे बढ़ते हैं। और एक इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए कि जो हमारा state PCS pre plus mains live foundation Saksham batch है वो आज से स्टार्ट हो रहा है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है तो please do contact us, okay. आपको जो भी कुछ पूछना है तो आप हमसे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे कनेक्ट हो सकते हैं, ओके। चलिए अब बिना किसी देरी के हम आगे बढ़ते हैं, जिसमें से फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। क्या है क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन इज कि four numbers A B C and D are such that their overall average is thirty nine, okay. मतलब ये कि चार संख्याएं हैं ए बी सी और डी, जो कि मतलब जिनका जो एवरेज है ना वो थर्टी नाइन आपको गिवन है। अलग से ए और बी का सेपरेटली एवरेज दिया गया है that is twenty nine point five. तो आपसे पूछ रहे हैं सी और डी का एवरेज कितना होगा। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ ऐसा दिमाग नहीं लगाना है, आराम से बन जाएगा। इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलता है। देखो रिसेंट ईयर्स में एवरेज का क्वेश्चन डायरेक्ट ना पूछ के मीन के फॉर्म में पूछा गया है, जिसको आप स्टैटिस्टिक्स के पोर्शन में भी काउंट कर सकते हो और चाहो तो एवरेज के पोर्शन में भी, क्योंकि मीन हो चाहे माध्य हो चाहे औसत हो या एवरेज हो, तीनों का मतलब एक ही है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे आपको बताते हैं। यहाँ पर आपको चार संख्याएं गिवन है, first is A, second B, third C and fourth D. इनका जो एवरेज है वो कितना गिवन है, तो वो गिवन है हमें थर्टी नाइन, ठीक है। अब इनका टोटल आप निकाल लो, एवरेज इतना है तो टोटल कितना हो जाएगा, संख्याएं कितनी है चार, ठीक। तो एवरेज में जब आप संख्या से इंटू करोगे तो आपको इनका योग यानी कि टोटल मिल जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स का सिक्स और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और थ्री फाइव, यानी कि वन फिफ्टी सिक्स। क्या हो गया, चारों संख्याओं का टोटल हो गया। अब क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में सॉरी पूछा नहीं, बताया गया है कि ए और बी का अलग से एवरेज आपको गिवन है, ठीक है।
मतलब ये कि ए और बी का आपको एवरेज कितना गिवन है, तो ये गिवन है आपको 29.5, ये आपको गिवन है, ठीक। तो इन दोनों का टोटल कितना हो जाएगा, तो आप बोलेंगे इन दोनों का टोटल हो जाएगा सिंपली, संख्या कितनी है दो, तो दो से इंटू कर दो किसमें, एवरेज में, तो आपको टोटल मिल जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, टू नाइन ज़ा एटीन और वन नाइन और टू टू ज़ा एटीन और वन नाइनटीन और टू टू ज़ा फोर और वन फाइव, मतलब फिफ्टी नाइन पॉइंट ज़ीरो। ये क्या हो गया, टू संख्याओं का या फिर दो संख्याओं का आपका योग हो गया, ठीक है। अब क्वेश्चन is कि आपको सी और डी का एवरेज निकालना है कि वो कितना होगा। तो सिंपल सी बात है, जब आपको चार का टोटल पता है, दो का टोटल पता है, तो उसकी वैल्यू पुट करो, रिमेनिंग का आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो कैसे करोगे आप इसको, इस क्वेश्चन को, सिंपली ए प्लस बी के टोटल को, ए प्लस बी के टोटल को आप यहाँ पे रख दोगे, ठीक है, और उसके बाद इसमें से आप उसको सब्ट्रैक्ट, यहाँ 156 में से आप उसको सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो आपको मिल जाएगा रिमेनिंग टू का टोटल। बट आपको फाइंड आउट क्या करना है, आपको फाइंड आउट करना है कि उनका भी टोटल नहीं फाइंड आउट करना, उनका एवरेज निकालना है। तो एवरेज निकालने के लिए क्या करोगे, लास्ट में टू से डिवाइड क्यों करोगे, क्योंकि नंबर कितने हैं, टू हैं, ठीक है। तो ये जो लास्ट लाइन है ना, इस पे आपको थोड़ा ज़्यादा फोकस रखना है कि कई बार ऐसा होता है कि हम क्या करते हैं, टोटल निकाल देते हैं, बट पूछा जाता है एवरेज, और समटाइम्स टोटल पूछा जाता है और हम एवरेज निकाल देते हैं। तो ये दोनों लाइन में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। क्वेश्चन देखो ऑन टाइम हमें करना मस्ट है एग्जाम में, ठीक है, लेकिन ये बिल्कुल भी नहीं है कि जल्दी करने के चक्कर में आप क्वेश्चन को गलत रीड कर लो, गलत सॉल्व कर लो, फिर बोलो कि मैम सिंपल कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई बट हम तो पढ़ के गए थे, हमसे बन जाता, ये बात नहीं आनी चाहिए, ठीक है। आपको on time with correct accuracy के साथ करना है। ओके, नाउ अब आप क्या करोगे, सिंपल 156 में से 59 को आप सब्ट्रैक्ट कर दोगे, तो 156 में से जब आप 59 को सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको कितना मिलेगा, कितना मिलेगा, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, और यहाँ पे कितना हो गया, कितना हो गया 4, तो 14 में से 5 गया 9, ठीक, 97। तो 97 क्या है आपका, सी प्लस डी का टोटल, ठीक, सी प्लस डी का टोटल। बट हमसे क्या पूछा है, एवरेज, तो आप 2 से डिवाइड कर दोगे तो ये कितना आ जाएगा, टू फोर ज़ा एट, बचा एक, टू एट ज़ा सिक्सटीन और फोर्टी एट पॉइंट फाइव देख लो ज़रा, हाँ फोर्टी एट पॉइंट फाइव। अब आपके ऑप्शन ना 48 भी है, 48.5 भी है, it means आपको एंड तक इसको सॉल्व करना है, है ना। ये नहीं कि आधा अधूरा सॉल्व कर ली, फिर तो दो ऑप्शन एक से दिख रहे हैं, तो ऑप्शन को देखते हुए चलना है और ये देखना है कि कहाँ तक मैच कर रहा है, जहाँ तक मैच कर रहा है आगे सॉल्व करो, अदरवाइज वहीं प्रोसेस स्टॉप कर दो। ओके, नाउ आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा कि अगर इस टाइप का एग्जाम में आएगा तो हमें उसको कैसे सॉल्व करना है।
देखिए एवरेज से रिलेटेड काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आते हैं, जितने भी लिमिटेड टाइप्स हैं आप अगर उनको भी पढ़ के चले जाओगे तो भी आपके csat में अगर एवरेज आता है तो आपसे डेफिनेटली बन जाएगा। ठीक है, आपको ये चीज़ ध्यान दे के चलनी है। अब देखिए कुछ क्वेश्चन फ्रैक्शन फॉर्म में भी समटाइम्स पूछ लिए जाते हैं एवरेज निकालने के लिए। तो अब फ्रैक्शन से तो आप अवेयर होंगे ही कि फ्रैक्शन क्या होता है भाई, पी वाई क्यू के फॉर्म में वैल्यू होती है जिसमें ऊपर लिखी वैल्यू अंश, नीचे लिखी वैल्यू हर, दैट इज न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर कही जाती है, where denominator can not be zero, जहाँ पे जो हर है वो कभी भी शून्य नहीं होगा। ठीक, ये चीज़ आपको ध्यान देके चलनी है। नाउ तो ये फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन का आपको क्या करना है भाई, एवरेज निकालना है। क्या करोगे, सिंपली एवरेज निकालने के लिए करते क्या है, नंबर, जितने भी नंबर ऑफ इवेंट्स है उनका सम करके टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स से आपको डिवाइड करना है। ऑल राइट, नाउ तो अब क्या करोगे, three by four, five by eight plus seven by twelve and fifteen by sixteen, ये आपके इवेंट्स हैं। ठीक, इनका आपको क्या निकालना है, एवरेज निकालना है। तो है कितने टोटल, वन टू थ्री फोर, तो फोर से आप डिवाइड कर दोगे, सिंपल। नाउ अब नीचे यहाँ पे जो डिनोमिनेटर दिख रहा है इनका आप अलग से एलसीएम ले, ले लोगे, ठीक, और ऊपर को सिंप्लीफाई करोगे यानी कि न्यूमरेटर को। उसके बाद जो एलसीएम होगा वो डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लिकेशन में हो जाएगा। ठीक है, अब देखो कुछ बच्चे होंगे जिनको डायरेक्ट करते बन जाएगा, मतलब ये जो मैं वर्बली बोल रही हूँ वो इसको मेंटली कर लें और एक दो स्टेप स्किप कर दें। ठीक, कुछ बच्चे होंगे, लेकिन जिन बच्चों को नहीं बनता है तो आपको स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिस तो करो, उसके बाद आप जब उस चीज़ में एक्सपर्ट हो जाओगे तो आप स्टेप्स को स्किप करना सीख जाओगे। ठीक है, कि कहाँ पे हमें कितनी स्टेप स्किप करके भी हम अपने फाइनल आंसर तक पहुँच सकते हैं। ऑल राइट, तो इस तरीके से आपको इसको कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे फोर, एट, ट्वेल्व और सिक्सटीन, इन सभी का आप क्या ले लोगे, एलसीएम। तो कितना आ जाएगा, तो आप ये देखोगे कि एलसीएम आ जाएगा कितना हमारा फोर्टी एट। ठीक है, ये आ गया एलसीएम। अब उसके बाद ट्वेल्व, फोर है, फोर के टेबल में कितने बार फोर्टी एट जाएगा, ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा कितना होता है थर्टी सिक्स, प्लस एट सिक्स ज़ा और सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, ठीक, ट्वेल्व फोर ज़ा और सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, प्लस सिक्सटीन थ्री ज़ा और फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव। ठीक है, और ये वाला जो फोर है ना ये रहेगा यहाँ पे नीचे, बट आपको समझाने के लिए मैंने करके दिखाया है, अदरवाइज वो इसके मल्टीप्लिकेशन में आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि आपने रूल पढ़ा होगा A upon B upon C upon D बराबर होता है A by B into D by C. तो ये जो बी और सी है ना ये वही है, ये बी है मतलब ये बी है और ये सी है। ठीक, इस तरीके से।
नाउ अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लो तो ये कितना हो जाएगा, आप ये पाएंगे कि सबको आप जब जोड़ोगे तो कितना होगा भाई, यहाँ पे आप इकट्ठा एक बार में लिख लो 45, 28, 30 और 36, ठीक है। तो ये कितना हो गया, कितना हो गया, आठ और पाँच तेरह और छः उन्नीस, कैरी आया वन। ओके, नाउ अब देखो थोड़ा बहुत ना अगर आप दिमाग लगाओगे ना तो यूनिट डिजिट हमारा सिर्फ नाइन आया है, ठीक, और ऑप्शन अगर आप देखोगे तो यूनिट डिजिट नाइन हमें ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, वो भी न्यूमरेटर में। तो आप चाहो तो आप इस प्रोसेस को, जैसे आपके पास टाइम कम है तो दो चार डिजिट और लगा के अप्रॉक्सीमेट आंसर आप इसके साथ जा सकते हो, बट अगर आपके पास टाइम है तो एंड तक सॉल्व करना बनता है। ओके, नाउ तो ये कितना हो जाएगा भाई, तीन और तीन छः और चार दस और दो बारह और एक तेरह, वन थर्टी नाइन। अब तो आप जा ही सकते हो ना, ऊपर पूरा का पूरा वन थर्टी नाइन मिल रहा है, मतलब ऑप्शन नंबर ए आंसर होने के हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं, जिसमें से नीचे जो है ये जो वन नाइन्टी टू है ना, ये कैसे आ जाएगा, जब फोर्टी एट में फोर का इंटू होगा तो डायरेक्टली one thirty nine divided by one ninety two आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। ठीक, इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। आपको कोई भी चीज़ बनती है अगर सॉल्व करते तो simultaneously you have to also know कि हमें क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या स्टेप्स हमें ड्यूरिंग कैलकुलेशन या प्रैक्टिस क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है। देखो कभी भी ये नहीं होता है कि एग्जाम में जाने से पहले हम कुछ ऐसा वीडियो देख ले कि हमें क्या-क्या बातें ध्यान रखनी ज़रूरी है ताकि पेपर में गलती ना हो। ये नहीं करना है, वो, वो उतना इम्प्लीमेंट नहीं करेगा जितना आपकी प्रैक्टिस इम्प्लीमेंट करेगी। मीन्स कि जो बातें आपको एग्जाम में इम्प्लीमेंट करनी है ना, या जो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, उनको आप अपनी प्रैक्टिस के वक्त ही फॉलो करना शुरू कर दो। अगर आप प्रैक्टिस ही उन बातों को ध्यान रख के करोगे तो अपने आप आपके जब आप एग्जाम में परफॉर्म करोगे ना तो वो चीज़ आपको याद आएगी कि नहीं मुझे ये करना है, ये नहीं करना। इस तरीके से मैंने टेस्ट में दिया था तो एग्जाम मेरा मार्क्स कम आए थे या मेरे वो गलती हुई थी, तो वो एग्जाम में नहीं होगी। तो ये आफ्टर कैलकुलेशन ये जो मैं आपको बता रही हूँ ना, इस पे भी आपको मतलब इम्प्लीमेंटेशन करना है, सुनना है ध्यान से, ये नहीं कि वेट कर रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कब आएगा, ये नहीं करना है, ठीक है। तो जो मैं बोलती हूँ लिखते वक्त या समझाते वक्त या जहाँ पे गलती हो सकती है, कहाँ पे क्या चीज़ें कैरी करनी है, क्या अवॉइड करनी है, ये ध्यान दे के सुनना है। Okay, now next question is, क्या क्वेश्चन है देखिएगा, the mean of X and Y is four hundred. Okay, मतलब ये कि एक्स और वाई का माध्य कितना है, फोर हंड्रेड है। Alright, and the ratio of X and Y is three is to seven, मतलब एक्स और वाई का जो अनुपात है वो तीन अनुपात सात है। ओके, तो आपको बताना है वाई माइनस एक्स की वैल्यू क्या होगी, find the value of Y minus X. कैसे करोगे, कैसे करोगे?
अगर आपसे क्वेश्चन बन रहा है तो आप वीडियो पॉज करके खुद से ट्राई करने का, सॉरी खुद से सॉल्व करने का ट्राई करना, ठीक है। ये नहीं कि बस बैठ के देख रहे कि हाँ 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 अब ये क्वेश्चन आएगा, अब ये मैम सॉल्व करेंगी, आंसर ही आएगा और फिर हम इसको नोट कर लेंगे। अगर हम नोट भी नहीं कर सकते, हम अपने हाथों को कष्ट भी नहीं दे सकते, तो हम पीडीएफ का वेट करेंगे कि मैम कब पीडीएफ भेजेंगी, हमारे पास पके पकाए सोल्यूशन हो गए, उसके बाद बात ख़त्म। फिर जब पेपर आया एक महीने पहले, दस दिन पहले हम उनको देखना शुरू कर रहे हैं पन्ने पलट के। ये नहीं करना है, ठीक है। पढ़ाई ऐसे करनी है कि आपकी हर दिन अगर आप अपने टाइम टेबल में से 80% या 90% अगर आप मेन पेपर को दे रहे हो ना, जीके जीएस को दे रहे हो ना, तो 10% सिंसियरली CSAT को दो, क्योंकि अगर CSAT क्लियर नहीं हुआ ना तो जितना 90% यहाँ पड़ा है वो सब धरा का धरा रह जाना है। तो इसकी वैल्यू आपको समझनी है कि जिस चीज़ से आपको गो थ्रू होना है वो आनी चाहिए, उसमें पास होना है आपको। ये नहीं कि बस कहते हैं देख के कि हाँ ये तो बन जाएगा, अरे ये तो इजी है, फिर हम कमेंट कर रहे हैं मैम थोड़ा लेवल टफ करो, मैम ये तो बहुत इजी था। पहले खुद को तो देखो कि उतना होने के बाद भी पेपर क्यों नहीं निकल रहा है, ये चीज़ आपको ध्यान देनी है, ठीक है। चलो फिर आता है हमारा x plus y, x plus y का मीन, मीन बोले तो एवरेज कितना है, 400 है, तो इनका मतलब ये एवरेज, ठीक। तो x plus Y का एवरेज आपको गिवन है 400, ओके। तो x plus Y का टोटल कितना हो जाएगा, x plus Y का टोटल हो जाएगा 800, ठीक, 2 उधर चला जाएगा। नाउ अब क्वेश्चन is कि x और y का इंडिविजुअली आपको रेशियो is also given, मतलब ये x और y की वैल्यू आपको गिवन है कितनी, 3 और 7, ये हो गया x, ये हो गया y, ओके। नाउ अब आपसे पूछा है कि y minus x कितना होगा, तो y minus x निकालने के लिए आपको x की इंडिविजुअली वैल्यू पता होनी चाहिए और y की भी वैल्यू पता होनी चाहिए। कैसे पता चलेगी वो, अब यहाँ पे आप लगा दो अपनी रेशियो मेथड। आपके पास टोटल 800 है, ठीक है, उनकी कुल संख्या है टोटल 800 है। 800 में से जब आपको x की वैल्यू निकालनी है ना, तो x का रेशियो कितना है, 3 रेशियो, तो 800 में से 3 रेशियो हिस्सा x का है। टोटल कितना रेशियो है, तो इन दोनों का टोटल सम ऑफ रेशियो कितना हो जाएगा भाई, 10 रेशियो। सम ऑफ रेशियो कितना हो जाएगा 10, तो 10 से आप डिवाइड कर दोगे, ठीक है। नाउ अब क्या करना है आपको, 0 से 0 कट गया तो this will be 240, okay. और 240 कौन है, x है, ठीक है। अब देखो आप y, y महाशय जी को आप निकाल सकते हो आराम से, 800 में से 240 आप घटा दो, मतलब 800 में से जब आप x का हिस्सा घटा दोगे तो ऑटोमेटिकली y मिल जाएगा कि नहीं मिलेगा, मिलेगा ना, 0। 10 में से 4 गया 6 और 7 में से 2 गया 5, तो y कितना हो गया आपका 560। अब आपसे क्वेश्चन ने क्या पूछा है, find the value of y minus x, तो y में से x घटा दो तो आपके पास y minus x आ जाएगा, ओके। तो आपको अगर y minus x निकालना है <clears throat> तो आप क्या करोगे, 560 में से 240 आप घटा दोगे तो ये कितना आ जाएगा, छः में से चार गया दो, पाँच में से तीन दो गया तीन, मतलब 320 जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को डील करना है। कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन देख के लगता है इजी है, बन जाएगा, फिर क्यों गलती हो रही है, इस चीज़ का भी आपको ख्याल रखना है। अगर आपको अपनी गलती नहीं समझ में आ रही ना तो फिर बहुत मतलब बुरी स्थिति है आपकी, क्योंकि आप अगर एक सीरियस एस्पिरेंट हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि कहाँ मेरी गलती है, गलती है तो उसको ठीक कैसे करना है, रादर देन उसके बारे में कंप्लेनिंग नेचर रखना कि यार मुझसे ना ये गलती हो जाती। अब भाई पता है हो जाती तो क्यों हो रही, ना हो उस पर मेहनत करो, ठीक। और कैसे होगी वो मेहनत, multiple times revision with the same practice question, ठीक है। देखो मैं एक चीज़ ना, सॉरी टू कट, मतलब मैं आपको ये बता रही हूँ कि अगर आप, अगर आप एक मतलब आपके पास इतना कलेक्शन हो गया क्वेश्चन का, उतना कर लो पहले, उसको दस बीस बार पढ़ लो, बजाय इसके कि हम दस बीस टाइप की नई बुक के चक्कर में पढ़ रहे हैं। एक को पढ़ो, सॉलिड पढ़ो ना, उसको दस बार पढ़ो, तो वो आपकी बेटर परफॉर्मेंस रहेगी। ओके, चलो, सोच रहे होगे कि आज मैम बहुत ज़्यादा हमको समझा रही हैं, है ना, समझा नहीं रही हूँ, आपके अच्छे के लिए बता रही हूँ। देखो <clears throat> the mean of twenty observations is fifty, okay, मतलब ये कि बीस प्रेक्षणों का माध्य कितना है, पचास है। And later it was found that two cases thirteen and twenty four were mistakenly written as thirty one and forty two. मतलब ये कि लिखना चाहिए था आपको थर्टीन और ट्वेंटी फोर और आपने लिख दिया थर्टी वन और फोर्टी टू। ओके, तो अब उससे क्या हुआ, उससे आपके जो करेक्ट मीन है उस पर क्या इम्पैक्ट आया, आपको ये बताना है। तो अगर हमने ऐसा लिख दिया तो आपका जो ट्रू, अ, मतलब जो आपका करेक्ट मीन होगा या फिर सही माध्य होगा वो कितना होगा, मतलब अगर हम एग्जैक्टली जो डेटा हमें चाहिए है अगर हम वो लेके करते तो कितना आता, आपको ये बताना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को मैं पहले भी आपको करा चुकी हूँ प्रैक्टिस सेट वगैरह में, और इससे पहले जब एवरेज पढ़ाया था, तो अगर आप लोगों ने, अ, मुझसे जुड़े होंगे, वीडियोस देखी होंगी तो आपको बन जाएगा, और नहीं बनेगा तो मैं तो हूँ ही, है कि नहीं। देखो क्या करना है, बीस प्रेक्षणों का माध्य पचास है, ओके, तो बीस प्रेक्षणों का जो एवरेज है वो आपको कितना गिवन है, फिफ्टी। तो बीस प्रेक्षणों का टोटल कितना हो जाएगा, तो टोटल हो जाएगा भाई फिफ्टी इंटू ट्वेंटी, है ना, यानी कि ये हो जाएगा आपका कितना, एक हज़ार।
ठीक, ये हो गया वैल्यू। अब क्वेश्चन इज कि बाद में पाया गया कि दो प्रेक्षण 13 और 24 को त्रुटिवश 31 और 42 लिख लिया गया। मतलब हमें लिखना था 31 और 24, तो इनको जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, इनको जोड़ोगे तो ये हो जाएगा आपका 31 और आपको 24 लिखना था, तो चार और एक, चार और एक पाँच और तीन और दो पाँच, ठीक है, ये हो गया। ओके, 13, दो प्रेक्षण 13 और 24 को त्रुटिवश 31 और 42 लिख लिया गया, मतलब 30, ओहो क्या लिख रही हूँ मैं, बोल कुछ और रही हूँ। देखो 13 और 24 को, 13 और 24 आपको लिखना था, ठीक है, मतलब 4 और 3 7, 2 और 1 3, ठीक है। <clears throat> थर्टीन, थर्टीन और 24 को आपको लिखना था, तो 4 और 3 7, 2 और 1 3, लेकिन आपने क्या लिख लिया 31 और 42, मतलब 2 और 1 3 और 4 और 3 7, मतलब 37 लिखना था, 73 नहीं लिखना था। ओके, तो आप क्या करोगे, इसको क्या करोगे, 1000 में चाहिए क्या था आपको 37, क्या नहीं चाहिए था 73, तो बस इसमें से ये 20 इसके कौन है, 20 आपके ऑब्जर्वेशन है। तो क्वेश्चन है find the correct mean, इसको सॉल्व कर लो, आपका करेक्ट मीन आ जाएगा। ओके, तो 1037 में से जब आप 73 घटाओगे तो कितना आएगा, 7 में से 3 गया 4 और 13 में से 7 गया 8 9 10 11 12 13, और ये हो गया 9, 964। 964 को आप 5 से डिवाइड, सॉरी 20 से आप डिवाइड कर दो, ठीक है। तो जब आप 964 को 20 से आप डिवाइड करोगे तो आप इसको इस तरीके से भी तो लिख सकते हो ना, 964 2 इंटू टेन लिख सकते हो। क्यों मैंने ब्रेक कर दिया 2 इंटू टेन में, क्योंकि मैंने ऑप्शन देखा कि भाई ऑप्शन, एक ऑप्शन को छोड़ के 3 ऑप्शन मेरे डेसिमल में हैं, और डेसिमल में है तो मतलब नीचे 10 होगा जिससे डेसिमल बनेगा। ओके, इस तरीके से ब्रेक कर लो। तो अब इसको आप काट दो, टू फोर ज़ा एट, टू एट ज़ा सिक्सटीन और टू टू ज़ा फोर, तो ये कटेगा तो 48.2 ना आ जाएगा। 48.2 मतलब ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को डील करना है। जिन ऑब्जर्वेशन को आपको लेना है, जिनको मिस्टेकनली आपने कुछ और ले लिया, तो जो नहीं लेना है उनको टोटल करके घटा दोगे, जो लेना है उनको टोटल करके ऐड कर दोगे। बाकी की चीज़ें तो आपको पता ही है कि एवरेज कैसे निकालना है। Okay, now next question is <coughs> हाँ, क्या क्वेश्चन है? तो क्वेश्चन इज कि the average of a group of seven observation is ten and the average of another group of three observation is five. तो find the mean of the combined group of these two groups. अब देखो, देखने में क्वेश्चन ऐसा लगता है कि सिंपल है, बट माइनर सा डिफरेंस होता है कि क्या चीज़ में क्या नहीं करना है, है ना। तो वो चीज़ आपको देख के चलनी है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि सात प्रेक्षणों के एक समूह का जो औसत है वो दस है और तीन प्रेक्षणों के अन्य समूह का औसत पाँच है। तो आपको बताना है कि दोनों समूहों के संयुक्त समूह का माध्य कितना होगा। तो देखो करना क्या है आपको, कुछ नहीं करना है। <laughs> देखिए आपसे क्वेश्चन ने बोला कि सात ऑब्जर्वेशन है, ठीक, सात ऑब्जर्वेशन है, तो आपको आ, क्या बोला, the average of seven groups is ten, तो सात का एवरेज आपको टेन दिया है, तो टोटल कितना हो गया, टोटल आपका सेवेंटी हो गया। सिमिलरली एक अनदर ग्रुप है तीन, तीन ऑब्जर्वेशन का, उसका एवरेज आपको कितना गिवन है, तो इसका एवरेज आपको गिवन है फाइव, तो इसका टोटल कितना हो जाएगा, तो इसका टोटल हो जाएगा भाई फिफ्टीन। ओके, ये हो गया और ये हो गया सेवेंटी। तो क्वेश्चन क्या है, आपको combined group of these two groups, इन दोनों का कंबाइंडली आपको क्या निकालना है, मीन निकालना है, यानी कि एवरेज निकालना है। तो कैसे करोगे, कंबाइंड निकालना है तो आप इन दोनों को तो पहली चीज़ ऐड कर दोगे। ओके, तो ये हो जाएगा आपका कितना, सेवेंटी प्लस फिफ्टीन, और डिवाइड किससे करोगे, नंबर ऑफ इवेंट कितने हैं, सेवन और थ्री, और सेवन और थ्री बोले तो दस, ठीक, तो दस से डिवाइड कर दो तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका एट्टी फाइव बाई टेन, यानी कि एट पॉइंट फाइव। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को करना था सिंपली, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि eight point five. Okay, I hope you all clear with this कि हमें इस टाइप के क्वेश्चन अगर आते हैं एग्जाम में तो कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे गलती क्या कर सकते हैं कुछ लोग, यहाँ पे दस की जगह ना वो दो से डिवाइड कर देंगे, क्या सोच के कि ये एक और एक दो, और दो से डिवाइड कर दिया। ये मत करना क्योंकि ऐसा होते हुए देखा गया है, इसलिए मैं ये बता रही हूँ। ओके, अगर आप नहीं कर रहे हो तो आपको अपने ऊपर लेना भी नहीं है इस बात को, अगर आपसे सही बनता है तो आपको अपने आप को अप्रिशिएट करना है। Okay, now next question is, कोई फैमिली है भाई, उसने वर्ष के पहले पाँच महीनों के महीनों में किराने के सामान पर forty six hundred, fifty six hundred, forty eight hundred, thirty eight hundred और सिक्स थाउजेंड खर्च किया, ठीक। तो उसके बाद क्या हुआ, क्वेश्चन इज कि किराने के सामान पर परिवार के छः महीनों के औसत खर्च को 4500 करने के लिए परिवार को छठवें महीने में कितना खर्च करना चाहिए? मीनिंग समझ में आया क्वेश्चन ने क्या पूछा कि सब निकल गया सिर के ऊपर से? देखो क्वेश्चन ये कह रहा है कि कोई फैमिली है जो कि स्पेंड कर रही है ग्रॉसरीज में पहले पाँच महीनों में कितना कितना, 4600, 5600, 4800 एंड 3800 एंड ऑल्सो 6000। ये पाँच महीनों का खर्च हो गया। उसके बाद बोला कि अब हमें कितना रिड्यूस करना चाहिए, क्या रिड्यूस करना चाहिए जिससे जो सिक्स मंथ का 4500 के हिसाब से जो खर्च है, क्वेश्चन ने क्या बोला, औसत खर्च को 4500 करने के लिए आपको कितना कम खर्च करना चाहिए या फिर कितना खर्च करना चाहिए, इस तरीके का क्वेश्चन है। तो देखो करोगे कैसे, पहली चीज़ तो ये कि फर्स्ट फाइव मंथ का जितना एक्सपेंडिचर है सबको टोटल कर लो, ओके। तो वो कितना है 4600, फिर है 5600, ओके, एंड then 4800, फिर है 3800 एंड then 6000, right. हाँ, ये फर्स्ट फाइव मंथ की ग्रॉसरीज का एक्सपेंडिचर है, इनको आप जोड़ लो तो लास्ट में दो ज़ीरो वैसे के वैसे आ जाएंगे। और ये कितना हो जाएगा भाई, छः और छः बारह और आठ बीस और आठ अट्ठाईस, कैरी आया कितना दो, ओके। तो यहाँ पे छः और चार दस और पाँच और तीन आठ और दो दस, मतलब बीस और चार चौबीस, मतलब फर्स्ट फाइव मंथ का, फाइव मंथ का जो एक्सपेंडिचर है वो कितना है, वो ट्वेंटी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि सिक्स्थ महीने में, मतलब जो छठवें महीने में औसत खर्च को फोर्टी फाइव हंड्रेड करना है। तो देखो, तो सिक्स मंथ का टोटल खर्च कितना हो जाएगा, एवरेज आपको गिवन है सिक्स मंथ वाले का, वो गिवन है आपको कितना, उसको फोर्टी फाइव हंड्रेड करना है। तो ये आपको क्या गिवन है, एवरेज, और आप इसका क्या निकाल लोगे, टोटल, ठीक है। तो टोटल कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव हंड्रेड में आप सिक्स का इंटू कर देना, तो ज़ीरो ज़ीरो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर और थ्री ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड हो गया सिक्स मंथ वाले का टोटल एक्सपेंडिचर। अब क्वेश्चन इज कितना छठवें महीने में कितना खर्च करना चाहिए, तो इतना ये टोटल है, इसमें से ये आप घटा दो, ओके, तो आपका आंसर आ जाएगा। तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड है 27,000 में आप क्या कर दोगे, 24,800 आप घटा दो, सिंपल, और यही हो जाएगा आपका आंसर। तो करो ज़रा कितना आएगा, ज़ीरो ज़ीरो, दस में से आठ गया दो, लास्ट में दो सौ आना चाहिए, इसमें नहीं आ रहा, इसमें नहीं आ रहा, इसमें नहीं आ रहा, इसमें आ रहा है, और देख लो तो ये कितना हो गया, छः में से चार गया दो, ठीक। तो पूरा नहीं भी करोगे तो यूनिट डिजिट्स, टेंस डिजिट्स देख के आप आंसर तक पहुंच सकते हो, अगर कॉमन ऑप्शन नहीं है तो, और है तो भी आप इस तरीके के प्रोसेस को आगे कंटिन्यू कर सकते हो। ओके नाउ तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 2200। ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। Next question is, in a group of 5 people the ratio of the average of ages of first 3, ठीक है, first 3 and last 2 is in nine is to seven. मतलब ये कि 5 लोगों का एक ग्रुप है, ठीक है, 5 लोगों के एक ग्रुप में पहले 3 और लास्ट के 2 का जो एज रेशियो है ना, एवरेज एज रेशियो, वो कितना है, तो वो गिवन है आपको नाइन इज टू सेवन, मतलब ये हो गया नाइन एक्स और ये हो गया सेवन एक्स, ये आपको गिवन है। नाउ क्वेश्चन इज कि यदि उनकी एज का जो डिफरेंस है वो 12 है, मतलब ये इन दोनों के बीच का जो अंतर है वो रेशियो में कितना है, टू एक्स, और क्वेश्चन वाला क्या बोल रहा है, 12 का अंतर है, तो मतलब ये कि सिंपली जो आपका टू एक्स है ना वो बराबर हो जाएगा 12 के, तो एक्स बराबर आ गया आपके 6 के। बट क्वेश्चन अभी यहाँ ख़त्म नहीं हुआ है। क्वेश्चन ने ये कहा कि पांचों लोगों की औसत उम्र कितनी होगी आपको ये बताना है। तो कैसे हम पांच लोगों की एवरेज एज निकालेंगे? देखो पहली चीज़ तो ये कि पांच लोगों का आपको टोटल पता होना चाहिए। तो जब x बराबर 6 है तो नाइन एक्स बराबर कितना हो जाएगा, नाइन एक्स बराबर हो जाएगा कितना, 54, ठीक है, और सेवन एक्स बराबर कितना हो जाएगा, तो ये हो गया 42। लेकिन ये क्या है भाई, ये क्या है, ये आपका एवरेज है, क्योंकि नाइन एक्स और सेवन एक्स क्या थे, एवरेज एज का रेशियो थे, एव-, अ, संख्या नहीं थे, है ना। तो इनको आप टोटल में कन्वर्ट कर लो, तो ये टोटल में कितने हो जाएंगे, जब आप इसमें ये तीन संख्याओं का था, मतलब फर्स्ट 3 का था ना एवरेज एज का रेशियो नाइन एक्स, तो फर्स्ट 3 का टोटल कितना हो जाएगा, उनके एवरेज में 3 से इंटू कर दोगे, तो दिस विल बी फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और वन सिक्सटीन, ठीक। और ऐसे ही यहाँ पर कि लास्ट 2 का एवरेज रेशियो सेवन एक्स था, तो लास्ट 2 का कुल कितना हो जाएगा, लास्ट में आप 2 का इंटू कर दोगे उनके टोटल में एवरेज में, तो this will be two to ज़ा फोर और टू फोर ज़ा एट।
तो ये हो गए आपके, ये हो गए आपके फर्स्ट थ्री और ये हो गए आपके लास्ट टू। तो तीन और दो मिलके क्या हो गए, तीन और दो मिलके हो गए टोटल फाइव, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, अच्छा चार और दो छः, छः और आठ चौदह और एक और एक दो, टू फोर्टी सिक्स, ठीक है। तो ये हो गया टोटल फाइव। अब ये टोटल फाइव क्या है, ये योग है पांच लोगों की संख्याओं का। हमसे क्या पूछा, उनका एवरेज। तो आप क्या करोगे, टोटल लोग कितने हैं, पाँच हैं, तो एवरेज निकालने के लिए आप पाँच से डिवाइड कर दोगे, ठीक है। तो सिंपली टू फोर्टी सिक्स में जब आप पाँच से डिवाइड करोगे, ठीक है, टू फोर्टी सिक्स में पाँच से आप डिवाइड कर दो तो कितना मिल जाएगा आपको, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। अब देखो फोर पॉइंट आ रहा है क्या, हाँ, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, बचा कितना चार, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, ठीक। तो फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन सिर्फ यहाँ पे आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका करेक्ट हो जाएगा, रादर देन ये कि आप पॉइंट तक जा रहे हो। क्यों जाना है जब फोर्टी नाइन होल नंबर हमको इंडिविजुअली अलग से दिख रहा है। तो अगर ऑप्शन इस तरीके के होते forty nine point two, forty nine point three, forty nine point five, तो हम आगे तक सॉल्व करते, अदरवाइज आपका डायरेक्टली आंसर आ जाएगा कितना, फोर्टी नाइन पॉइंट टू, ठीक। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करना था। बहुत ही पीक वर्ड्स होते हैं जो हम जिनको अवॉइड कर देते हैं जल्दी जल्दी क्वेश्चन पढ़ने की वजह से, कि जैसे जो नाइन एक्स और सेवन एक्स है ना, ये हमारे एवरेज के रेशियो हैं, ठीक है, ये हमारे एवरेज रेशियो हैं और संख्याएं तीन और दो हैं और तीन और दो मिलके बना है पाँच, ठीक। तो इसीलिए हमने लास्ट में दोनों को क्या किया, ऐड किया है, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। <clears throat> Next question is in a class of forty five students, ठीक है, पैंतालीस छात्रों की कक्षा में the ratio of boys and the girls is four is to five, मतलब लड़कों और लड़कियों का अनुपात कितना है, चार अनुपात पाँच है, okay. And the average marks of boys is seventy five and the average marks of girls is eighty two. मतलब ये कि लड़कों के औसत अंक आपको सेवेंटी फाइव और लड़कियों के औसत अंक आपको एट्टी टू गिवन है। तो आपसे पूछ रहा है कि पूरी कक्षा का अनुमानित औसत कितना होगा या फिर एस्टिमेटेड एवरेज कितना होगा, आपको ये बताना है ऑफ दैट एंटायर क्लास। कैसे करोगे इस क्वेश्चन को, कैसे करोगे, दिमाग लगाओ ज़रा। ये आपके ऑप्शन है। देखिए करना क्या है, टोटल कितने लोग हैं, फोर्टी फाइव, ओके, 45 स्टूडेंट की क्लास है जिसमें से 45 is divided into boys and girls ratio कितना कितना, तो ये कितना है, कहा गया 4 और 5। पहले बॉयज़ लिखा है तो बॉयज़ के नीचे 4 आएगा, फिर गर्ल्स है तो गर्ल्स के नीचे 5 आएगा। बहुत सारे लोग ये भी उल्टा रख देते हैं, भाई पहले जो वर्ड लिखा है उस वर्ड की पहली डिजिट होगी, बाद में गर्ल्स लिखा है तो बाद वाली वैल्यू गर्ल्स के लिए है। हर बार आपको रेस्पेक्टिवली या क्रमशः वर्ड देखने को नहीं मिलेगा, कुछ चीज़ें आपको कॉमन सेंस लगानी पड़ेंगी। ओके, और अब तक तो क्वेश्चन करते करते इस चीज़ का अंदाज़ हो ही गया होगा, बट यहाँ गड़बड़ होती है, इस वजह से मैंने इस चीज़ को आइडेंटिफाई कराया। ओके, नाउ तो अब ये हो गया फोर एक्स, ये हो गया फाइव एक्स। एक्स लेना है लो, नहीं लेना मत लो, मेंटली अगर इस चीज़ को याद रख सकते हो तो अवॉइड इट। ओके, नाउ अब कंडीशन क्या है कि कंडीशन इज कि बॉयज़ का जो एवरेज है वो 75 है और गर्ल्स के जो एवरेज मार्क्स हैं वो 82 हैं। ओके, तो इस क्वेश्चन को करने के लिए सिंपल आपको क्या करना है पता, इन दोनों में ये आपके तो एवरेज ही हैं, ठीक, और ये आपके रेशियो हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इनमें से मिनिमम एवरेज को पिक करना है। तो फॉर 75 और 82 में मिनिमम कौन है, 75, और ये देखना है कि अगला वाला उससे कितना ज़्यादा है, ठीक है। तो आप ये देखोगे कि 75 और 82 के बीच कितने का अंतर है, कितने का अंतर है, कितने का अंतर है, 7 का अंतर है, तो ये इससे 7 ज़्यादा है, ठीक। तो ये जितना ज़्यादा है ना उसका इंटू आप उसी ज़्यादा वाले के रेशो से कर दो, यहाँ पे इसका इंटू कर दो, तो ये कितना हो गया 35। तो करना कैसे है प्रोसेस को, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए कि कुछ कुछ सेगमेंट्स हों, चाहे वो रेशियो में हो चाहे ना हो, कई बार वो आपको डायरेक्ट संख्या में देखने को मिलेंगे और उनके आपको एवरेज गिवन मिलेंगे, तो उनमें आपको मिनिमम एवरेज को पिक करना है, पहला रूल। उसके बाद ये देखना है कि अगला एवरेज जो ज़्यादा वाला है वो उससे कितना ज़्यादा है, जितना ज़्यादा है उसका इंटू उस ज़्यादा वाले के रेशियो के साथ कर देना है, ठीक है, और ऐड कर देना है। तो देखो यहाँ पर, यहाँ पर हमारा मिनिमम एवरेज है 75, उसमें से ये कितना ज़्यादा है 82, 7 ज़्यादा है, 7 का इंटू 5 से किया तो दिस विल बी 35 और divided by sum of ratio, तो सम ऑफ रेशियो कितना हो गया 4 और 5 9। ओके, अब देखिए 75 प्लस, अब आप इसको देखो तो ये कितना हो जाएगा, नाइन थ्री ज़ा कितना हो गया <clears throat> ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो ट्वेंटी सेवन मतलब अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, है ना, मतलब आठ बचा, आठ बचा, डेसिमल लगेगा, ठीक है। तो डेसिमल लगेगा तो ये कितना हो जाएगा, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, क्योंकि अस्सी के आगे जाओगे तो नाइन्टी आएगा, लेकिन पीछे जाओगे तो सेवेंटी टू आएगा ना। <clears throat> नहीं, एट्टी से ग्रेटर हो जाएगा मतलब, तो थ्री पॉइंट एट, ठीक। अब ये वाला जो सेगमेंट है ना, इसको सॉल्व करते वक्त थोड़ा ऑप्शंस में आपको नज़र रखनी है, ठीक है। तो अब आप इसको जोड़ दो तो ये कितना हो जाएगा, seventy eight point eight, seventy eight point eight, that is option number C आपका करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। I hope आपको समझ में आया होगा। इस टाइप के क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं। और एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे दो सेगमेंट हैं, एक और एक दो। हो सकता है एग्जाम में तीन आ जाए, चार आ जाए, तो भी सेम प्रोसेस करनी है। मिनिमम को पिक करना है, उससे ग्रेटर वाले को देखना है, उससे कितना ज़्यादा, उसका इंटू उसके रेशियो से करना है। अगर रेशियो डायरेक्ट गिवन नहीं है, जैसे यहाँ पे रेशियो डायरेक्ट गिवन है, अगर आपके एग्जाम में डायरेक्ट यहाँ पे कोई नंबर आता है तो आप क्या करोगे, उसको रेशियो में कन्वर्ट करोगे। कैसे करोगे, ऐसा कॉमन टेबल, ऐसा कॉमन नंबर देखोगे जो उन दोनों को एक बार में डिवाइड कर दे, ठीक, और उस बेसिस पे आप उसको मिनिमम यानी कि लीस्ट रेशियो में कन्वर्ट कर लोगे, बस फिर वही एवरेज और रेशियो, यही कॉन्सेप्ट आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन इज कि a group of five students took an examination and another student later joined the group, okay, after taking to the exam. मतलब ये कि पांच छात्रों के एक समूह ने एक एग्जाम दिया, एक और छात्र बाद में एग्जाम देने के बाद समूह में क्या हो गया भाई, शामिल हो गया। तो उसके अंकों को शामिल करने से जो पूरा ग्रुप था ना, उनके एवरेज अंक में दो र-, दो अंक या टू मार्क्स का क्या हो गया, इंक्रीमेंट हो गया। तो आपसे एग्जामिनर पूछ रहा है कि उसे शामिल किए बिना औसत अंकों से इस छात्र ने कितने अधिक अंक प्राप्त किए। मतलब उसको अगर हम शामिल ना करें तो उसने अपने एवरेज अंक से, मतलब इधर के एवरेज अंक से कितने ज़्यादा नंबर लाए, आपको ये बताना है। कैसे करोगे इस क्वेश्चन को? सिंपली पहले तो आपको जितने लोग दिए हैं, कितने लोग हैं, पांच लोग हैं, तो आप मान लो कि वो पांच है भाई, ए बी सी डी और ई, ये पांच लोग हैं, ठीक है। तो इनका क्या गिवन है आपको, क्या गिवन है, इनका हमें एवरेज तो नहीं दिया गया, ना ही टोटल दिया गया, तो हमने मान लिया कि इनका एवरेज कितना है भाई, एक्स है, और इन सभी का जो टोटल है वो कितना हो जाएगा, पाँच लोग हैं तो पाँच एक्स हो जाएगा टोटल, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन ने क्या कहा कि एक को अगर इंक्लूड किया, पहले पाँच लोग थे तो A plus B plus C plus D plus E, ये पाँच लोग थे। ये मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं, अगर आप इसको स्किप करना चाहो तो कर सकते हो। तो प्लस एक बंदा और आ गया, तो हमने मान लिया एफ है। तो जो एवरेज है ना, एवरेज है उसका क्या हाल हुआ, वो दो मार्क्स से बढ़ गया, तो पहले था एक्स, अब हो गया वो एक्स प्लस टू, ठीक है, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। तो अब टोटल कितना हो गया इन सभी का, तो इन सभी का अगर आप देखो टोटल, तो ये कितने इवेंट हैं, सिक्स, तो टोटल कितना हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस टू, ये हो जाएगा। अब आपसे क्वेश्चन पूछा है कि बिना उसको शामिल किए एफ ने या फिर सिक्स्थ पार्टी ने या फिर जो सिक्स्थ नंबर का स्टूडेंट है उसने कितने ज़्यादा मार्क्स लाए। तो सिंपल इसके टोटल में से इसका टोटल घटा दो, है ना, तो आपको आंसर मिल जाएगा। कैसे, तो simply six x, six x plus two ये है, इसमें से मतलब पूरे सिक्स टोटल लोगों में से पाँच लोगों का डेटा आप घटा दो, तो पाँच लोगों का डेटा कितना था, कुल पाँच एक्स था, और बराबर ये हो गया एफ के, है ना। अगर आप इक्वेशन बेस भी घटाओगे तो A B C D E पूरा कट जाएगा, एफ बस बचेगा जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो। नाउ अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लो, this will be six x plus six two ज़ा twelve minus five x equals to F, तो छः और पाँच घट गया, बचा x plus twelve equals to F, मतलब ये एफ बराबर आ गया एक्स प्लस ट्वेल्व। और एक्स कौन था हमारा, एक्स था हमारा average of, average of five students, ठीक है। तो एवरेज ऑफ फाइव स्टूडेंट्स से एफ ने कितने ज़्यादा लाए, ट्वेल्व ज़्यादा लाए, तो मतलब ये आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। सिंपल था, इस तरीके से आपको करना था कि ये जो ज़्यादा दिख रहा है ना, यही तो वो है जो एफ ने एक्स्ट्रा लाए हैं टोटल एवरेज में से। ओके, तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। इस तरीके से हमें इस क्वेश्चन को डील करना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो ज़रा, क्या है क्वेश्चन, और करने का ना ट्राई खुद भी किया करो, ये नहीं कि बस बैठ के देख रहे हैं। देखिए question is the average marks obtained by रघुवीर इन ट्वेल्व टेस्ट is twenty five. मतलब ये कि कोई रघुवीर है जिसने बारह टेस्ट में प्राप्त अंकों का औसत कितना है, ट्वेंटी फाइव है, एंड रुमेला का अब तक का औसत ट्वेंटी थ्री है, लेकिन उसने केवल आठ टेस्ट में भाग लिया है। मतलब ये कि Rumela has averaged 23 points so far but has appeared only in eight test. ठीक है, तो आपसे ये पूछ रहा है कि रुमेला को रघुवीर के औसत के बराबर जाने में या जाने के लिए रिमेनिंग जो चार टेस्ट बचे हैं ना, उसमें कितना एवरेज उसको करना पड़ेगा, गेन करना पड़ेगा। तो क्वेश्चन की लैंग्वेज को आप समझिए कि किस तरीके का क्वेश्चन है, उस बेसिस पे आप उसको सॉल्व करने का ट्राई करो। करो जरा, कैसे करोगे आप इस क्वेश्चन को? देखो बारह टेस्ट हैं, पहले तो आप बात करोगे रघु जी की, ठीक है, ये है रघुवीर। अब ये मैं समझाने के लिए लिख रही हूँ, आप मत लिखना शुरू कर देना। तो रघुवीर के बारह टेस्ट के एवरेज आपको कितना गिवन है, तो ये गिवन है आपको कितना ट्वेंटी फाइव, तो इसका टोटल कितना हो जाएगा, तो इसका टोटल हो जाएगा भाई ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेल्व हो जाएगा कि नहीं, तो ये कितना आ जाएगा, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर और सिक्स कितना हो गया थ्री हंड्रेड। ठीक है, तो ये हो गया रघुवीर के total marks. Okay, now question is Rumela ने क्या किया, आठ मैच सॉरी आठ टेस्ट दिए, उसमें से उसने ट्वेंटी थ्री मार्क्स लाए। तो रुमेला का डेटा निकाल लो साइड में, ये है कोई रुमेला जी, ठीक है, इनका एवरेज आपको पता है कितना ट्वेंटी थ्री, तो इनका टोटल कितना हो जाएगा, टोटल कितना हो जाएगा, मैं बार बार मैच निकल रही है, ये एग्जाम के टेस्ट मार्क्स हैं, ठीक है, तो ट्वेंटी थ्री इंटू एट इनका टोटल आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और एट टू ज़ा ट्वेल्व और सॉरी एट टू ज़ा सिक्सटीन और टू कितना हो गया एटीन, तो वन एट्टी फोर। ठीक है, समझ आया? <clears throat> अब क्वेश्चन ने क्या कहा कि उसको रिमेनिंग फोर टेस्ट में कितना, अगर उसको रघुवीर के एवरेज के इक्वल जाना है तो उसको कितना गेन करना पड़ेगा। तो क्या करोगे आप सिंपली, ये टोटल बारह मैच का है, ये टोटल आठ मैच का है, तो सॉरी टेस्ट का है, तो बारह में से आप आठ का डेटा घटा दोगे तो आपके पास कितने का डेटा बचेगा, आपके पास चार का डेटा बचेगा। तो अब उस चार के डेटा को पूछा क्या है, डायरेक्ट डेटा पूछा है या एवरेज पूछा है, उस बेसिस पे आप कैलकुलेट कर लोगे। तो कैसे करोगे, थ्री हंड्रेड में से आप वन एट्टी फोर घटा दो तो ये कितना आ जाएगा, दस में से चार गया छः, नौ में से आठ गया एक, और यहाँ कितना बचा, दो में से एक गया एक, एक सौ सोलह। ये हो गए आपके रिमेनिंग फोर टेस्ट का, ठीक है, रिमेनिंग फोर टेस्ट का टोटल, क्योंकि हम टोटल में से टोटल सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टोटल ही मिलेगा ना, एवरेज तो मिल नहीं जाएगा अपने आप, वो तो आपको करना पड़ेगा। तो अब क्वेश्चन इज कि आपको इनका एवरेज निकालना है कि उसको कितने एवरेज मार्क्स लाने पड़ेंगे रघुवीर के एवरेज के इक्वल होने के लिए। तो क्या करोगे, 116 मार्क्स हो गए तो एवरेज फॉर्म में ये कितने हो जाएंगे, तो वन वन सिक्सटीन को आप फोर से डिवाइड कर दो। क्यों हम फोर से डिवाइड कर रहे हैं, क्योंकि चार बचा है, चार टेस्ट बचे ना, तो जितने टेस्ट का एवरेज निकालना है उतने टेस्ट से आप डिवाइड करोगे, ठीक। तो अब इसको आप सॉल्व कर लो, कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट और फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है। तो ट्वेंटी नाइन क्या होगा आपका राइट आंसर। ओके, इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को डील करना है। पहले तो आप ये देखो कि क्या चीज़ एग्जैक्टली आपको गिवन है और किन चीज़ों के बेसिस पे आप आंसर तक पहुंच सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को डील करना है। चलो, तो राइट आंसर क्या हुआ यहाँ पे हमारा ट्वेंटी नाइन जो होगा वो आपका राइट आंसर हो जाना है, ठीक। Okay, now another type of question is जो कि इजी काउंट होता है लेकिन पेपर में देखने को भी मिलता है। अब देखो, ये बिल्कुल भी नहीं है कि भाई अगर कोई क्वेश्चन इजी है तो पेपर में नहीं आएगा, पेपर में टफ ही क्वेश्चन आएंगे, ये बहुत बड़ा मिथ है, अपने दिमाग से निकाल दो। इजी और टफ कुछ नहीं होता। अगर कोई चीज़ आपसे बन रही है तो वो आपको इजी लगेगी, अगर वो चीज़ आपसे नहीं बन रही है तो वो आपको टफ लगेगी, ठीक है। तो आपको इन दोनों चीज़ों को कोऑर्डिनेट करते आना चाहिए कि ये ऐसा क्यों है। कोई भी पेपर किसी भी, आप चाहे स्टेट पीसीएस दे लो, चाहे यूपीएससी दे लो, चाहे अदर वनडे एग्जाम दे लो, हर पेपर का जो फॉर्मेट होता है वो इजी, मॉडरेट और टफ तीनों लेवल को करके तैयार किया जाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर आपसे कोई चीज़ बन रही है तो भाई वो इजी है, वो पेपर में नहीं आती, मैम थोड़ा टफ कराओ, ये नहीं होता है, ठीक है। कोई चीज़ अगर बनने लगती है तो वो ईजी लगने लगती है, जब तक नहीं पता होती तो वो टफ लगती है। बस इतना ही सा कॉन्सेप्ट है इनके बीच में। नाउ <clears throat> क्वेश्चन क्या है, if the average of five consecutive numbers is ten, अगर पांच क्रमागत संख्याओं का एवरेज क्या है, टेन है, ठीक है, तो आपको बताना है then which will be the middle number, मतलब बीच वाली संख्या क्या होगी। अब ये क्वेश्चन क्वाइट इजी, बट इसी में तीन चार तरीके के क्वेश्चन बन सकते हैं, तो वो मैं आपको आफ्टर सॉल्विंग दिस बताऊंगी कि कैसे आपको और क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो अगर आप सबसे पहले इसको देखोगे तो हमें पांच क्रमागत संख्याएं यानी कि फाइव कॉन्सिक्यूटिव नंबर की बात की गई है, लेकिन फाइव कॉन्सिक्यूटिव इवन नंबर है या ऑड नंबर है, इसकी इन्फॉर्मेशन आपको क्वेश्चन में नहीं दी गई। तो अगर कोई चीज़ आपको नहीं गिवन है तो आपको अपने तरफ से उसमें आ, अपना दिमाग नहीं लगाना है कि अपने मन से इवन ले लिए या ऑड ले लिए। भाई नॉर्मल संख्या लिखी है ना, तो सीक्वेंस में आपको संख्या ही लेनी है, इवन ऑड मत लगाने लग जाना वहाँ पे, ठीक है। चलो, तो अगर आप इसको देखोगे तो आपका जो फर्स्ट कॉन्जिक्यूटिव नंबर है, मान लो आपकी वो x है, ठीक, हमने माना वन, दूसरा x प्लस वन यानी कि टू, तीसरा x प्लस टू यानी कि थ्री, फिर x प्लस थ्री यानी कि four and x plus four that is five. ये हो गए आपके पांच कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स। अब आपको क्या करना है, आपसे बोला कि इनका एवरेज टेन है। अगर नंबर्स कॉन्जिक्यूटिव हो ना तो मिड वाला जो नंबर होता है ना वही एवरेज के बराबर होता है, ये चीज़ भी ध्यान रख लेना। तो मतलब ये कि दो यहाँ से और दो यहाँ से आप छोड़ोगे ना तो ये जो मिड वाला नंबर है ना ये आपके एवरेज के बराबर हो जाता है अगर आपके नंबर्स कॉन्जिक्यूटिव हैं तो। तो मतलब ये कि आपका जो x प्लस टू है, ठीक, x प्लस टू को आप डायरेक्टली टेन के बराबर लिख सकते हो, ये एवरेज के बराबर होगा। नहीं बनता है तो आप क्या करोगे, अगर आपको ये चीज़ नहीं याद रहती तो आप सभी को जोड़ के पाँच से डिवाइड करना, तो भी x की वैल्यू वही आएगी जो इसको करने से आ रही है। तो यहाँ पर x बराबर कितना आ गया आपका एट, ठीक, x बराबर एट आ गया। तो क्वेश्चन ने क्या बोला, फाइंड द मिडिल नंबर। तो मिडिल नंबर क्या है यहाँ पे, middle number obviously x plus two है ना, तो आपका मिडिल नंबर क्या आ जाएगा अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन। जो चीज़ हमको इसमें फाइंड आउट करनी है कि जो मिड नंबर है या मध्य संख्या है वो हो जाएगी हमारी टेन। क्यों हो जाएगी, क्योंकि बीच वाली संख्या x प्लस टू पे आप पार्ट वैल्यू रखोगे then you will get ten, x plus two और x की वैल्यू एट है तो एट प्लस टू कितना हो गया, टेन हो गया। तो एक आंसर तो आपका यहीं पे बन गया इस क्वेश्चन का। बट इसी क्वेश्चन में आपसे घुमा के पूछ सकता है कि बताइए सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या के बीच में कितने का अंतर है, ठीक है। तो सबसे बड़ी संख्या x प्लस फोर है, सबसे छोटी संख्या x है, तो दोनों के बीच में कितने का अंतर है, पाँच और एक के बीच चार का अंतर है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनको इनको वैल्यू में पुट करके आपको ऑप्शन दे देगा। दूसरा क्वेश्चन पूछ सकता है कि सबसे जो बीच वाली संख्या है यानी कि जो मिडिल नंबर है उसका स्क्वायर कितना होगा, ठीक है। तो मिडिल नंबर अभी हमने निकाला दस, तो इसका स्क्वायर हो जाएगा हंड्रेड, ठीक। तीसरा क्वेश्चन पूछ सकता है कि सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का प्रोडक्ट कितना होगा, यानी कि इनका गुणनफल कितना होगा। तो सबसे छोटी संख्या है आठ और सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी आपकी आठ चार बारह, ठीक। तो बारह और आठ का गुणनफल यानी कि प्रोडक्ट कितना होगा, तो वो नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक। इसी तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है कि लास्ट से तीसरी संख्या कितनी होगी या फिर फर्स्ट से तीसरी संख्या कितनी होगी। तो फर्स्ट से तीसरी संख्या x प्लस टू है और लास्ट से भी तीसरी संख्या x प्लस टू है, ठीक। इस तरीके से आप इसको कर सकते हो। तो तीन चार टाइप के क्वेश्चन सेम फॉर्मेट में देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि एक बार अगर ये चीज़ आ गई तो वो दोबारा नहीं पूछेगा। इतने क्वेश्चन एग्जामिनर ला कहाँ से रहा है, इन्हीं में लिटिल बिट चेंजेस करके कि आखिरी में उसको मैनिपुलेट कर देता है वो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नाउ अब ये क्वेश्चन आप सभी के लिए होमवर्क में है। आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर कितना होगा, ठीक। ये क्वेश्चन आपके लिए। अगर ये क्वेश्चन आपसे नहीं बनता है जो मैंने आपको होमवर्क पे दिया, तो फिर आप ऑल्सो कमेंट करना कि मैम ये क्वेश्चन हमसे नहीं बना है, आप इसको समझा दीजिएगा, तो अगली क्लास में मैं इसको पिक कर लूँगी, ठीक है। नाउ तो अब हमारे एवरेज के क्वेश्चन यहाँ पर आकर ख़त्म होते हैं। आई होप आपको सारे क्वेश्चन बने हुए होंगे, नहीं बने होंगे तो मैंने जो बताया उसके बेसिस पे आपको आई होप समझ में आया होगा, ठीक है। नाउ अब हम इस सेशन को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। अपना ख्याल रखिएगा और अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा। Bye bye.